हेलो फ्रेंड्स, आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप marigold flower plant पर grafting करके एक फ्लावर प्लांट पर दो डिफरेंट कलर के फ्लावर ले सकते हैं। तो कैसे आपको grafting करनी है, कब करनी है, सारी जानकारी मैं आपको इस video में दे दूंगा। चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। साथ ही दोस्तों आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और video अच्छी लगी तो video को लाइक ज़रूर कीजिएगा।
तो देखिए दोस्तों, मेरे पास गेंदे का यहाँ पे एक प्लांट है जिसको मैंने 3G cutting से ग्रो किया है। और देखिए 3G cutting किए हुए आज 10 दिन हो चुके हैं पूरे। और देखिए इसमें जो हमारी बड्स भी निकलनी स्टार्ट हो गई और जो बड्स का जो कलर है यहाँ पे जो फूल निकलेंगे वो येलो कलर के फ्लावर्स इस प्लांट्स पे मेरे यहाँ पे आने वाले हैं। तो देखिए दोस्तों, आज मैं अपने इस प्लांट पर यहाँ पे grafting करने वाला हूँ, यानी एक प्लांट से मैं डिफरेंट कलर के यहाँ पे फ्लावर एक ही प्लांट से मैं ले सकता हूँ। यानी हमें क्या करना होगा, इसके लिए हमें यहाँ पे grafting करनी होगी। और देखिए जो grafting करनी है, grafting हमें सिर्फ बड्स के ऊपर ही करनी है, जो हमारी बड्स निकली हुई है उस पर ही हमें grafting करनी है। देखिए grafting करने के लिए साथ में मैंने देखा हमें कुछ डिफरेंट कलर फ्लावर के प्लांट्स के यहाँ पे मैंने अपना यहाँ पे कुछ कटिंग्स लिए हैं। यहाँ पे जो देखिए कटिंग्स लेनी कैसी है, जो ऊपर जहाँ पे फ्लावर्स आते हैं उस टाइप के ऊपर की हमें यहाँ पे कटिंग कट करनी है, बीच में से नहीं कटिंग करनी। और कटिंग का जो साइज़ लेना है हमें वो हमें सेम साइज़ रखना है, जो हमारा बर्ड्स का कटिंग है जो हम ग्राफ्ट कर रहे हैं दोनों का साइज़ सेम होना चाहिए। देखिए यहाँ पे हमें कुछ इस टाइप से इतनी कटिंग हमें रख लेनी है और जो ऊपर फ्लावर आ रहा है उसको हमें कट कर देना है। अगर फ्लावर आपके कटिंग्स के ऊपर आ रहा है तो उसको आपको कट कर देना है। ऐसे ही सेम तरीके से मैं अपनी 2 से 3 कटिंग को grafting के लिए यहाँ पे रेडी कर लेता हूँ। और जो सेम साइज़ मैं अपनी बर्ड का है, जो मैं बर्ड्स में अपनी यहाँ पे grafting करने वाला हूँ, वही साइज़ मैं अपनी कटिंग का रखने वाला हूँ। तो देखिए जो मेरी बर्ड्स है उसके साइज़ की ही कटिंग मैं अपने यहाँ पे अपने दूसरे जो गेंदे की कटिंग है, रेड कलर की मेरा गेंदे की कटिंग है, उसकी मैं यहाँ पे रखने वाला हूँ। तो देखिए जो मैंने गेंदे की कटिंग के यहाँ पे सिलेक्शन किया है grafting के लिए, अब मुझे उसमें अपने किसी टूल्स वगैरह से इसमें वी शेप में उसकी कटिंग को नीचे से उसे ग्राफ्ट कर लेना है, यानी वी शेप में हमें इसे ग्राफ्ट करना है। और जो हम कटिंग अपने बर्ड्स पे करेंगे उसमें हम यहाँ पे करेंगे ग्राफ्ट, उसको सिंपल कट लगाएंगे। देखिए मैंने कटिंग में यहाँ भी ग्राफ्ट कर लिया है। अब इस बर्ड्स को मैं यहाँ पे grafting करने वाला हूँ, उस बर्ड्स को मैं यहाँ पे कट कर लेता हूँ। कट आप किसी टूल कटर वगैरह से या किसी ब्लेड वगैरह से भी कट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपने टूल की सहायता से अपनी बर्ड्स को यहाँ पे कट कर लिया है। अब देखिए यहाँ पे मैं अपने टूल्स या आप किसी ब्लेड वगैरह से भी आप यहाँ पे कट लगा सकते हैं। तो देखिए जिसमें मैं grafting करना चाहता हूँ उसमें आप थोड़ा सा मैं हल्का सा यहाँ पे अपना कट लगा देता हूँ, ताकि जो मैंने अपनी grafting वीक grafting में कटिंग मैंने कट की है उसको मैं इसमें प्लेस कर सकूँ। अब देखिए मैं इसको उसमें प्लेस कर देता हूँ। प्लेस कैसे कर देनी है ताकि वो हमारी फिक्स हो जाए। और देखिए दोस्तों फिक्स होने के बाद आपको करना क्या है, आपको करना ये है, आपको इसमें किसी grafting टेप वगैरह से इसको कवर कर देना है। देखिए यहाँ पे मेरी यहाँ पे जो कटिंग है, मैंने यहाँ पे बड्स के अंदर मेरी यहाँ पे जो मैं कट किया था अपने प्लांट के अंदर, वो इसमें फिक्स हो गई है।
अब सिर्फ इसको मैं अपनी जो grafting टेप है या फिर सिंपल सेलो टेप से भी आप इसको कवर कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे टेप से यहाँ पे कवर कर देता हूँ, या फिर आप यूज कर सकते हैं आपके घर में कपड़े सुखाने वाली चिमटी होती है, उससे भी आप इसको यहाँ पे बाइंड कर सकते हैं, या फिर आपके पास कोई grafting चिमटी आती है उसको आप यहाँ पे लगा सकते हैं और इसको फिक्स कर सकते हैं। इसी तरीके से मैं बाकी जो मैंने अपनी कटिंग यहाँ पे कट की हुई है उसको बाकी बर्ड्स को यहाँ पे कट करके उनको मैं यहाँ पे फिक्स कर लेता हूँ और फिर कुछ दिनों बाद मैं आपको इनकी अपडेट दिखा देता हूँ।
तो देखिए दोस्तों, आज मेरे marigold flower plant पर grafting किए हुए पूरे तीस दिन हो चुके हैं और तीस दिन की बात ही मैं आपको अपडेट दिखा रहा हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पे जो grafting की थी वो रेड कलर के फ्लावर की grafting की थी marigold की। तो मैंने यहाँ पे तीन जगह यहाँ पे grafting की थी, तो दो जगह मेरे यहाँ पे सक्सेस हो चुकी है और एक जगह मेरी जो grafting मैंने की थी वो सूख गई है। मैंने आपको दिखाया था grafting कैसे करनी है। तो यहाँ पे मैंने दूसरी तीसरी grafting की थी वो सूख गई है। और देखिए यहाँ पे अपडेट आपको दिखाई दे रही है, देखिए उसमें फ्लावर भी आना स्टार्ट हो चुका है और बर्ड्स भी देखिए यहाँ पे बननी स्टार्ट हो चुकी है और ये grafting मेरी काफ़ी अच्छी सक्सेस हो चुकी है। अब दोस्तों कभी आप ये सोच रहे हो कि grafting जो मैंने किया है कोई अलग सा पेड़ है, तो यहाँ पे देखिए मैं दिखा भी देता हूँ साथ में जो मेरा यहाँ पे फ्लावर प्लांट है थ्री जी से कटिंग से जो मैंने ग्रो किया था वो एक ही फ्लावर प्लांट है marigold का। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक ही फ्लावर प्लांट है जिसको मैंने 3G cutting से यहाँ पे ग्रो किया था। 3G cutting कैसे करनी है आपको marigold flower plant की, उसकी video भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, साथ में video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी कि कैसे आप फ्लावर प्लांट की 3G cutting कर सकते हैं और उससे ढेरों फ्लावर ले सकते हैं। आप देखिए जो मैंने यहाँ पे grafting की है वो grafting सक्सेस हो चुकी है, एक grafting मेरी यहाँ पे फेल हो चुकी है, साथ ही दो जगह पे जो मैंने grafting की थी वो सक्सेस हो चुकी है। तो इस तरीके से आप एक फ्लावर प्लांट पर दो तरह के फ्लावर ले सकते हैं marigold के। दोस्तों आप भी इस तरीके से grafting कर सकते हैं और उसे दो फ्लावर एक ही प्लांट पर ले सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट कलर की। तो दोस्तों आपको आज की video कैसी लगी, video अच्छी लगी तो video को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और video को अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.